जैसा कि दोस्तों पिछले एपिसोड में हमने देखा था, याओ उस बंदे को छोड़ के जा रहा होता है, लेकिन वो बंदा याओ से डील करता है रिंग के बदले में उसे ले जाने के लिए। याओ मान जाता है, लेकिन वो इतना अच्छा नहीं होता है, वो उसे मार देता है, रिंग को ले लेता है और चलते बनता है वहाँ से। अगले सीन में हमें इन बंदों को दिखाया जाता है जो पहुँच चुके होते हैं और पहुँचते हैं जितने ही मॉन्स्टर होते हैं उन सभी को मारना शुरू करते हैं। वो लोग कह रहे होते हैं, कितनी निर्दयी तरीके से उसने मेरे भाई को मारा है। तो जो मेन होता है वो कह रहा था कि आखिर यहाँ पे क्या हुआ है। वो पर्पल बाल वाला बता रहा होता है कि देखो ऐसा ऐसा हुआ था, जब मैं यहाँ पर पहुँचा था तब मैंने यही सब देखा। ये कहता है, चलो वापस चलते हैं और इसके बारे में कमांडर को रिपोर्ट देते हैं। याओ ने जो किया है, उसे इसकी कीमत ज़रूर चुकानी पड़ेगी। तीन दिन बाद के सीन को हमें दिखाया जाता है, ये लोग बाहर निकल चुके थे। क्लाउड कह रहा था, फाइनली हम लोग बाहर आ ही गए। तीन महीने कैसे हमने वहाँ पर काटे, लग रहा था कि हम लोग वहीं पर मर जाएँगे। चैंग कह रहा था कि लेकिन अभी भी हम लोग ज़िंदा हैं और वो लोग हमारा पीछा कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता है कि हमें इतनी जल्दी आराम करना चाहिए। जो इन्हें स्पेस रिंग मिली थी, उस स्पेस रिंग के अंदर बहुत सारा डीमन मटेरियल्स था। आपको याद होगा कि इनके हाथ से डीमन मटेरियल्स उन लोगों ने छीन लिए थे, लेकिन अब कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि वो रिंग अब उनके हाथ में है तो उनके पास ऐसे ही बहुत सारे मटेरियल्स आ चुके हैं। अब ये लोग रुकी किंग आराम से बन सकते हैं, ऐसे भी हैं, लेकिन अब और ऊपर। याओ कहता है कि जब हमारे पास खाली वक्त रहेगा, तब हम लोग उस गहरी सी जगह में चलेंगे, वहाँ पर डीमन किंग भी हो सकता है, मजा आएगा उन्हें मारने में। क्लाउड कह रहा होता है कि अभी फिलहाल नहीं, जब हम लोग इनिटेट युवान किंग बन जाएँगे तब हम लोग जा सकते हैं। याओ कहता है कि ठीक है। क्लाउड पूछता है क्या फॉक्स भी हम लोग के साथ वापस चलेगी? याओ कहता है कि मैं इसे अपने साथ वापस ले जाना चाहता हूँ, लेकिन हम लोग इसके बारे में तब बात करेंगे जब हम लोग वापस पार हो जाएँगे डीमन अभ्यास से। फिर हमें दिखाया जाता है जो फॉक्स होती है वो याओ को थोड़ा सा साइड में लेके आती है और कह रही होती है क्या तुम मुझसे दूर चले जाओगे? याओ कहता है कि नहीं, मैं तुमसे दूर नहीं जाने वाला हूँ, मैं तुम्हें अकेला बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला आपसे, लेकिन अगर तुम मुझसे दूर जाना चाहती हो तो वो बात अलग है, लेकिन मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और फिर वो लोग गले लग जाते हैं। वैसे वो सब तो ठीक था, लेकिन ऐसे पकड़ के बोलना जरूरी है क्या? वो कहती है कि मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूंगी। वैसे दो दिन से वो क्लाउड मुझे घूरता जा रहा है, क्या तुम प्लीज उससे कह दोगे कि मैं उसे जरा ही पसंद नहीं करती हूँ? वो कहता है तुम चिंता मत करो, मैं उसे आराम से डील कर लूंगा। वैसे ही हमें दिखाया जाता है वो लंबा बाल वाला आता है, पीछे से हमला करता है, लेकिन वो उससे बच चुका होता है। तभी वो वापस से घुमा के हमला करता है और ये हमला लगने वाला होता है फॉक्स को, लेकिन वो बचा लेता है। तभी आगे से हम देखते हैं कि हमला करती है और वो हमला ही फॉक्स को लगने वाला होता है। तब याओ उसे हटा के खुद बीच में आ जाता है और वो हमला इसे लग चुका होता है। याओ कहता है कि तुम फिर से, लेकिन मुझे मारना इतना भी ज्यादा आसान नहीं है। या उसके पेट पर एक जोरदार लात मारता है। वो लड़की कह रही होती है कि तुम जनरल लॉन्ग के सन इन लॉ हो, फिर भी तुम दूसरी लड़कियों से ऐसे आशिकी करते फिर रहे हो। पता नहीं है अगर जनरल लॉन्ग को इस बात के बारे में पता चला तो वो तुम्हारा क्या हल करेंगे। इस बार याओ को चोट ज्यादा लगी होती है। वो कह रही होती कि अब हमें क्या करना चाहिए। याओ कहता है तुम चिंता मत करो, क्योंकि तब तक हमारे याओ का सबसे अच्छा दोस्त वो बंदर आ चुका होता है, बिल्कुल मीटियरॉइड जैसे, और जाके फिर से बूम ब्लास्ट हो जाता है। वहां पर बहुत बड़ा धमाका होता है, लेकिन वो लोग उस हमले से बच चुके होते हैं। यहाँ पर बंदर बहुत गुस्से में था क्योंकि उसके दोस्त को फिर से किसी ने मारा था। लेकिन याओ कहता है कि तुम पीछे हट जाओ, मैं इन लोगों से खुद निपट लूंगा। वो लंबे बाल वाली लड़की से कह रहा होता है कि अभी मुझे ठीक नहीं लग रहा है, हमें यहाँ से रिट्रीट कर देना चाहिए। वो दोनों वहां से जाने लगते हैं, लेकिन याओ उनसे कहता है क्या तुम लोग ये मजाक कर रहे हो?
तुम मुझे मारने की कोशिश कर रही थी और अब बिना कुछ बोले तुम यहाँ से जा रही हो। एक काम करो, तुम दोनों साथ में मुझ पर हमला करने के लिए क्यों नहीं आ जाते हो? वो लड़की कह रही थी, वो बंदर तुम्हें प्रोटेक्ट कर रहा है। तुम अपने आप को ज़्यादा तेज मत समझो, समझे? हम तुम्हें आराम से मार सकते हैं। ये कहता है कि मुझे इसकी कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। वो इंटरफेयर नहीं करेगा हम हमारी लड़ाई के बीच में। अगर तुम चाहती हो तो तुम मेरे साथ लड़ सकती हो। मैं भी तुम्हें सबक सिखाना चाहता हूँ। वो लड़की अपनी तलवार निकाल लेती है और कहती है, ठीक है, अब जब तुम्हारी यही इच्छा है तो मैं तुम्हारी इस इच्छा को ज़रूर पूरा करूँगी। लेकिन अगर तुम हारते हो तो तुम्हें मरना पड़ेगा। याओ भी इस चैलेंज को स्वीकार कर लेता है। अचानक से वो लड़की याओ पे हमला कर देती है, लेकिन वो इतना तेज होता है कि वो उस हमले से बच चुका होता है। वो उस लड़की का हाथ पकड़ता है, उसे यकीन नहीं हो रहा था, आखिर इसने मेरा हाथ कैसे पकड़ लिया। तब तक हम वो दूसरा बंदा लंबे बाल वाला आता है और उस पर हमला करता है, लेकिन याओ उसकी तरफ़ ऐसे देखता है कि वो डर ही जाता है और सीधे पीछे हट जाता है। अब ये लोग डीमन अभ्यास के बाहर आ चुके थे तो लोग भी होते हैं तो पूरी भीड़ लग चुकी होती है। सबको लग रहा होता है ये लोग यहाँ पर इसलिए लड़ रहे हैं ताकि पता चल सके इस साल का रूकी किंग कौन है। और चैंग कह रहा था, ब्रदर तुम ठीक तो हो ना? तक तेरे की लग रहा होगा कि हम लोग कमज़ोर हैं। जनता में लोग कह रहे होते कि वाह सचमुच याओ तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, देखो उसका लड़ाई में अपर हैंड है और वो दोनों नहीं लग रहे हैं कि उसके सामने टिक भी पाएंगे। दूसरी तरफ क्लाउड आता है और चैंग को समझा रहा होता है कि चिंता मत करो, वो बंदर भी उसके साथ है, तो हमें यहीं पर रुक के देखना चाहिए। या उस लड़की से कहता है क्या तुम नर्क में जा सकती हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि इससे अच्छा भी तुम कुछ कर पाओगी। अब उसे गुस्सा आ जाता है और कह रही थी तुम बहुत ही ज्यादा एरोगेंट हो, आखिर तुम अपने आप को समझते क्या हो, मैं मैं तुमसे अकेले ही लड़ लूंगी। लेकिन वो लंबे बाल वाला भी इस पे हमला करने के लिए आता है और कह रहा था कि मैं एक औरत को अकेले खतरे में कैसे छोड़ सकता हूँ। वो याओ के ऊपर जाता है और अपना सबसे खतरनाक हमला करता है, लेकिन याओ अपनी तलवार को निकालता है और बिल्कुल किसी क्रिकेट बॉल की तरह उसी का हमला उसी के ऊपर रिफ्लेक्ट कर देता है और ये एक डायरेक्ट हिट होता है। उस बंदे की हालत खराब हो जाती है, वो जमीन पे गिरा हुआ रहता है। याओ तुरंत ही भाग कर जाता है उस पर हमला करने के लिए, लेकिन ये बहुत ही चालाक होता है, इसने कुछ एरो छुपाए होते हैं, ये मारता है जिसमें से एक एरो हल्का सा उससे टच हो जाता है, बाकी दोनों से वो बच चुका होता है। इधर वो लड़की उसे उठाती है और कह रही होती है तुम ठीक तो हो ना, तुम्हें कुछ भी नहीं हुआ है। याओ कहता है तुम तो सचमुच एक मर्द हो, हाँ पीछे से हमला करने में बहुत अच्छी बात है। लेकिन वो बंदा कह रहा था याओ तुम सचमुच ताकतवर हो, मैं अपनी हार मानता हूँ। और वो इमोशनल डैमेज कर रहा होता है उस लड़की को, ताकि वो जो लड़की थी वो याओ के ऊपर और भी ज्यादा गुस्सा हो कि क्यों याओ ने उसे चोट पहुंचाया। याओ कहता है ओ चलो भी, अब ज्यादा एक्टिंग करने की कोई भी जरूरत नहीं है। जब तुमने मुझ पर हमला किया तब मुझ में इतनी ज्यादा पावर नहीं थी कि मैं उस स्वॉर्ड से ऐसा हमला कर सकूं कि तुम इतने ज्यादा घायल हो जाओ। लेकिन वो लड़की कहती है कि बस अब बहुत हो गया, अगर ये कह रहा है कि इसकी वजह से तुम्हें चोट लगी है, इसका मतलब तुम ही ने इसे नुकसान पहुंचाया है, अब इसके आगे कुछ भी मत कहना। उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। वो कहती है कि मैं तुमसे वापस से लड़ना चाहती हूँ। वो हमला करने के लिए आगे बढ़ती है। या वो कह रहा होता है बेवकूफ लड़की कहीं की, वो तुम्हें फंसा रहा है और तुम उसके जाल में फंसती जा रही हो, लेकिन उसे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। अब याओ को ये एनर्जी महसूस हो चुकी थी कि ये एनर्जी उसके बाकी सारे हमलों से बहुत ज्यादा ही ताकतवर है। वो कहता है कि मुझे इसका सामना करना पड़ेगा। वो हिलने की कोशिश करता है लेकिन हिल नहीं पा रहा था। तब उसे याद आता है कि उसने जो स्टार्स फेंके थे छोटे छोटे, उसमें पॉइजन था, अब ये हिल नहीं पाता है। तब तक ये लड़की उसके बहुत ही ज्यादा करीब आ चुकी होती है। अब याओ का बचना मुश्किल होता है, लेकिन साइड से एक हमला आता है जो कि सीधे उसके तलवार पे लगता है, लेकिन आधा हमला हो चुका होता है तो वो आधा ही हमला याओ को लगता है।
और बहुत ही जोरदार वो हमला लगता है। वो सीधे ज़मीन में जाके गिर जाता है और अभी भी हिल नहीं पा रहा था क्योंकि पूरे बॉडी में पॉइजन फैल चुका था। तब फॉक्स आती है, कह रही होती है, तुम ठीक तो हो ना? और यहाँ इस तरफ़ ये दोनों आ चुके होते हैं जो उस लड़की के ऊपर तलवार रखते हैं और कह रहे होते हैं, बस, अब बहुत हो गया, तुम्हें क्या लगता है, तुम क्या करने की कोशिश कर रही हो? ये याओ से कहती है, आखिर तुमने उस हमले को डॉच क्यों नहीं किया? याओ कहता है कि अब हम दोनों का हिसाब बराबर हो चुका है, अगर तुम अभी भी मुझे मारना चाहती हो तो तब ये अपनी तलवार उठाती है और चैंग के हाथ से उसकी तलवार गिरा देती है। कह रही थी, तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हें मार नहीं सकती हूँ? हाँ बोलो, तुम आखिर अपने आप को समझते क्या हो? और तब तक वहाँ पर आ चुकी होती है टीचर। वो कहता है, ब्यूटी टीचर, आप यहाँ पर? वो कहती है कि बस बहुत हो गया। अपनी बहन से कह रही होती है कि उस तलवार को नीचे रखो, कुछ नहीं होने वाला है। उसकी बहन कह रही होती है, मैंने इसे कहा था कि ये तुमसे आकर माफ़ी मांगे। इसने माफ़ी मांगने की कोशिश की, लेकिन तुमने उल्टा इसे मारने की कोशिश की। आखिर तुम क्या कर रही हो? क्या तुम्हें अभी तक सेटिस्फेक्शन नहीं मिला? तुम दोनों के बीच में जो भी हुआ था, वो बस एक गलत फहमी थी और कुछ भी नहीं। आखिर तुम चाहती क्या हो? तुम इसे इतनी बुरी तरीके से क्यों मारना चाहती हो? तुमने इसे मौका भी दिया है बोलने का। उसकी बहन कहती, क्या मैं सचमुच गलत हूँ? टीचर उसे समझा रही होती है कि देखो, मैंने तुमसे हमेशा प्यार किया है। अगर याओ कभी भी तुम्हारे साथ कुछ भी गलत करने की कोशिश करेगा तो मैं ही वो सबसे पहली पर्सन होंगी जो उसे मारेगा। इधर इसका खून बहुत ज़्यादा बह चुका होता है। ये लोग कह रहे होते, ब्रो, तुम आखिर इतना बेवकूफ़ जैसा हरकत क्यों कर रहे थे? तुम वहाँ पे खड़े क्यों थे? वो तुम्हें मार सकती थी, तुम्हारी जान जा सकती थी। याओ कहता है, नहीं, चिंता मत करो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, इतनी आसानी से मैं नहीं मरने वाला हूँ। टीचर को इधर अफसोस हो रहा होता है। वो सोच रही थी कि इसने इस हमले को इसलिए डॉज नहीं किया होगा। ये चाहता था कि वो इसे हिट करे। ये सब मेरी गलती है, मेरी वजह से ये सब हुआ। इधर पतली गली देखकर ये लंबे बाल वाले यहाँ से निकल जाता है, क्योंकि इसके लिए अच्छा यही रहता। अब टीचर इमोशनल हो जाती है, क्योंकि याओ को बहुत गहरी चोट लगी होती है। वो कह रही होती है कि मुझे माफ़ करना, ये सब मेरी वजह से हुआ है। याओ कहता नहीं नहीं, इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं है। टीचर कहती है कि ठीक है, अब मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा, क्योंकि मुझे बाकी लोग के रिकॉर्ड्स भी तो चेक करने हैं कि किसे कितने पॉइंट्स मिले हैं, और जब तुम अच्छी तरीके से रिकवर हो जाओ, तब तुम भी आ जाना, पता चल जाएगा कि तुम्हारा रिकॉर्ड कितना ज़्यादा अच्छा है। टीचर के जाने के बाद याओ बैठ जाता है, अपने अंदर से पॉइजन को निकाल रहा था और अपने दोस्तों से कह रहा था कि तुम लोग मुझे छोड़ के मत जाना, जब तक पॉइजन बाहर नहीं निकलता मैं हिल नहीं सकता। अगले सीन में हम देखते हैं कि ये लोग स्कूल में आ चुके होते हैं। याओ कह रहा था, क्या तुम लोग को ऐसा नहीं लग रहा जब से हम लोग डीमन अभ्यास से बाहर निकले हैं तब से कोई हमारा पीछा कर रहा है? क्लाउड कहता है, उस वक्त डीमन अभ्यास में सब लोग इधर उधर थे, तो अब सब लोग एक ही डायरेक्शन में जा रहे हो सकता है तुम्हें ऐसा लग रहा होगा, मन का भ्रम होगा। चैंग कह रहा होता चलो सब लोग चलते हैं, रजिस्ट्रेशन कराने का वक्त आ चुका है, बहुत सारे लोग भी हैं। मगर याओ का शक बिल्कुल सही होता है, क्योंकि हमें इस घोड़े को दिखाया जाता है जिसे याओ ने बचाया था, यही उसका पीछा कर रहा था। वो बाहर निकलता है, याओ कहता है डार्क हॉर्स, आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? ओ तो तुम तुमने मेरी बात मान ली, इसका मतलब तुम मुझे फॉलो करना चाहते हो ताकि तुम फ्यूचर में और भी ज्यादा ताकतवर बन सको। अब पॉइंट्स काउंट होना शुरू होते हैं। सबसे पहले तो इसके सबसे ज्यादा पॉइंट होते हैं 1500 पॉइंट, लेकिन फिर बाद में इन दोनों के पॉइंट्स हो जाते हैं 3000 और 3500 पॉइंट्स। अब सबसे आखिर में बचते हैं ये लोग। अभी वो लोग हाई पे चल रहे होते हैं, तब अब ये लोग अपने बैग्स को गिराते हैं जिसमें रखा हुआ रहता है मतलब कैसा कैसा सामान वही डीमन का। तब पॉइंट्स ये गिनते हैं। क्लाउड के पॉइंट्स होते हैं 2558, चेंग के पॉइंट्स होते हैं 3106। अब फाइनली हमारे हीरो के पॉइंट्स की बारी होती है, लेकिन यहाँ पर क्लाउड कह रहा होता है कि मैं युवान जनरल लेवल में पहुंच चुका हूँ, अब बताओ कौन मुझसे पंगा लेने की कोशिश करेगा। इससे सब दूर ही भाग रहे होते हैं ऐसे भी। अब हमारे हीरो के पॉइंट्स होते हैं 4310, जो कि टॉप स्कोरर होता है। क्लाउड बहुत ज्यादा खुश होता है, कह रहा होता है या rookie of the year brother, मुझे पता था कि तुम ये जरूर कर लोगे। तो बस आज के लिए हमारा एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। बताना ये वाला टाइमिंग मस्त है ना, एक ही बार में सारा एपिसोड डाल दिया, तुम लोग को देखने में भी बढ़िया लगेगा, ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। और जो लोग रात में नहीं देख सकते हैं वो लोग सुबह देख लेंगे, और जो सुबह भी नहीं देख सकते वो दोपहर में देख लेंगे। भाई प्लेलिस्ट से देख लेना अगर तुम लोग के पास वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है तो। ठीक है, फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।